नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड से मैट्रिक इंटर पास करने वाले को ही राज्य में नौकरी, गजट पास। झारखंड में तृतीय और चतुर्थ वर्गीय नौकरी के लिए अब झारखंड के ही किसी मान्यता प्राप्त स्कूल से दसवीं बारहवीं पास होना अनिवार्य होगा। इसको लेकर कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग ने तमाम परीक्षा संचालन नियमावली में संशोधित प्रारूप का गजट प्रकाशित कर दिया है। बता दें, राज्य में परीक्षा संचालन से संबंधित तमाम नियमावलियों में संशोधन को लेकर हाल में ही कैबिनेट ने स्वीकृति प्रदान की थी। इसके साथ ही सभी प्रकार की परीक्षाओं में जो संशोधन हुआ है वह गजट प्रकाशन के साथ ही पूरे प्रदेश में लागू हो गया है। इस संशोधित नियमावली के आधार पर ही झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग आने वाले दिनों में परीक्षाओं का संचालन करेगा। मौसम विभाग के अनुसार उत्तरी, पश्चिमी और मध्य भाग के कुछ हिस्सों में बारिश के आसार हैं। इस दौरान मेघ गर्जन होगा और 15 अगस्त को मेघ गर्जन के साथ बारिश होगी और वज्रपात की भी आशंका है। झारखंड के उत्तरी, पश्चिमी और मध्य भागों के कुछ हिस्सों में बारिश की भी संभावना है। बता दें, मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 15 अगस्त को आकाश में बादल छाए रहेंगे, मेघ गर्जन के साथ बारिश की संभावनाएँ हैं। बता दें, पिछले 24 घंटे में झारखंड में मानसून कमजोर रहा है। मोराबादी में स्वतंत्रता दिवस के लिए गाइडलाइन जारी। स्वतंत्रता दिवस समारोह के लिए जिला प्रशासन द्वारा जोर शोर से तैयारी की जा रही है। बता दें, मुख्य समारोह के आयोजन के लिए प्रतिदिन जवान मोराबादी में परेड का रिहर्सल कर रहे हैं। 15 अगस्त को मुख्यमंत्री झंडोत्तोलन करेंगे। बता दें, कोरोना महामारी के संभावित खतरे को देखते हुए इस बार भी समारोह का आयोजन छोटे स्तर पर किया जाएगा। यहाँ आने वाले लोगों को कोरोना गाइडलाइन का पूरा पालन करना होगा। लोगों की भीड़ कम से कम हो, इसके लिए मात्र एक हज़ार लोग ही समारोह में भाग लेंगे। वहीं साठ साल से अधिक उम्र के बुजुर्ग व दस साल से कम उम्र के बच्चे इस समारोह में नहीं आ सकेंगे। कोरोना का असर जानने के लिए झारखंड के दस जिलों में होगा सर्वे। कोरोना की दूसरी लहर के बाद और तीसरी लहर के पहले राज्य की कितनी आबादी में संक्रमण का फैला हुआ है, इसके लिए झारखंड सरकार दस जिलों में एंटीबॉडी का पता लगाने के लिए सीरो सर्वे कराएगी। बता दें, आईसीएमआर भुवनेश्वर से सीरो सर्वे के लिए आग्रह किया गया है। संभावना है कि इस माह के अंत तक सीरो सर्वे शुरू हो जाएगा। राज्य में जून 2020 से लेकर जून 2021 तक चार चरणों में सीरो सर्वे हो चुका है। अंतिम सर्वे में पैंसठ प्रतिशत से अधिक आबादी में एंटीबॉडी पाई गई है। झारखंड के लिए सीएम हेमंत 25 वर्षों की योजना पर कर रहे हैं काम। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि वह झारखंड के विकास के लिए अगले 25 वर्षों की योजना पर काम कर रहे हैं। श्री सोरेन ने उक्त बातें गुरुवार को अपने कांके रोड स्थित आवास में वरिष्ठ संपादकों व पत्रकारों से कही। इस मौके पर उन्होंने झारखंड के विकास के संदर्भ में अपने विजन पर बात की। उन्होंने कहा कि कम वक्त में झारखंड का लंबे समय तक विकास कैसे हो, इस पर सरकार लगातार मंथन करती रही है।
झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ट्रेन से गए दुमका। झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस शुक्रवार की देर शाम ट्रेन से दुमका के लिए रवाना हुए। उनके साथ उनकी पत्नी रामबाई बैस भी गई। राज्यपाल 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर दुमका स्थित पुलिस लाइन में झंडारोहण करेंगे। इससे पहले राज्यपाल शनिवार को दुमका में स्थानीय कार्यक्रमों में भी शिरकत करेंगे। बता दें, राज्यपाल का शनिवार को सिद्धू कान्हू विश्वविद्यालय जाने का भी कार्यक्रम है। झारखंड में मनरेगा से बढ़े रोजगार के अवसर। झारखंड में मनरेगा के जरिए रोजगार के नए अवसर सृजित हुए हैं। बता दें, कोरोना की चुनौतियों के बीच भी मनरेगा ग्रामीण क्षेत्रों में श्रमिकों के लिए बड़ा सहारा बना है। वित्तीय वर्ष 2020-21 में ग्यारह सौ छिहत्तर लाख मानव दिवस का सृजन हुआ था, जबकि वर्तमान वित्तीय वर्ष में अब तक चार सौ नवासी लाख मानव दिवस का सृजन हुआ है। बता दें, कोरोना के दौरान में जब सभी कार्य बंद थे, तब इन विपरीत परिस्थितियों में भी ग्रामीण क्षेत्रों में मनरेगा के तहत श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध कराया जा रहा था। सलीमा और निक्की को रविंद्रनाथ महतो ने किया सम्मानित। टोक्यो ओलंपिक में शानदार प्रदर्शन करने वाली भारतीय महिला हॉकी टीम की सदस्य रही झारखंड की बेटियाँ सलीमा टेटे और निक्की प्रधान का सम्मान समारोह शुक्रवार को आयोजित किया गया। बता दें, झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो उन्हें सम्मानित किया। यह सम्मान समारोह विधानसभा परिसर में आयोजित किया गया। इससे पहले इन दोनों खिलाड़ियों को झारखंड सरकार की तरफ से भी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सम्मानित कर चुके हैं। बता दें, इनमें दोनों को 50-50 लाख रुपए के पुरस्कार राशि के साथ एक स्कूटी प्रदान की गई है। अफसरों की वर्दी में जनप्रतिनिधियों को निशाना बना सकते हैं नक्सली। झारखंड में स्वतंत्रता दिवस समारोह में नक्सली खलल डाल सकते हैं। माओवादियों द्वारा वीवीआईपी वाहन और पुलिस अफसरों सरीखी वर्दी का इस्तेमाल कर सांसदों, जनप्रतिनिधियों को निशाना बनाया जा सकता है। इस संबंध में विशेष शाखा के एडीजी मुरलीलाल मीना ने सभी जिलों के एसपी को अलर्ट भेजा है। नक्सलियों द्वारा हमले की आशंका के मद्देनजर एडीजी ने सभी एसपी को अपेक्षित निरोधात्मक कार्रवाई सुनिश्चित करने को कहा है। झारखंड में बत्तीस नए केस मिले हैं, जो रांची से ग्यारह, पूर्वी सिंहभूम से एक, धनबाद से सात, रामगढ़ से पाँच, पश्चिमी सिंहभूम से तीन, देवघर से एक, गुमला से एक, लातेहार से एक, खूंटी से दो मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ तेईस है। भारत में अड़तीस हज़ार सात सौ साठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख इक्यासी हज़ार आठ सौ उनासी है।